हाय दोस्तों, आज हम करने वाले हैं hunter 350 का In-Depth Review, जिसके लिए हमारे सामने जो है वो है mayhem black colour continental GT का, जो कि अभी हंटर में Rebel black कहा जा रहा है। अ, पहले ये कलर जीटी में आता था, जीटी में सेम टोन में आता था, सिल्वर एंड ब्लैक एंड बीच में जो है येलो लाइन आता था, सेम आता था। आज इस मॉडल में प्रो, प्रो एंड कॉन्स भी कवर करेंगे, साथ ही साथ जो है आपको बाय करना चाहिए नहीं करना चाहिए वो सारी डिटेलिंग भी इस वीडियो में कवर करने वाले हैं। थोड़ा royal enfield ने इस बार डिज़ाइन ऑब्वियसली चेंज किया हुआ है, लुक जो है चेंज किया हुआ है। यहाँ पर आप आर ओ देखेंगे, royal enfield का आर ओ लिखा हुआ है एंड इसके अपोजिट में जो है royal enfield का ई एन लिखा हुआ है। तो डिज़ाइन ग्राफिक में हल्का सा जो है लुक चेंज जो है royal enfield ने किया हुआ है। इवन आपने एसेसरीज भी देखी, इवन आप इसका लेग गार्ड भी देखेंगे तो लेग गार्ड जो है आपको हल्का चेंज मिलेगा। एंड इसका इंजन जो है वो सेम मीटियोर एंड क्लासिक का ही इंजन है दोस्तों, उसमें कोई डिफरेंस नहीं है। बट हाँ, इसका पिकअप थोड़ा अच्छा मिल रहा है क्योंकि बाइक लाइट वेट है, आपको थोड़ा एक्सप्लेशन में थोड़ा थोड़ा सा आपको डिफरेंस जो है फील होगा। जैसे ही आप इसको राइड करेंगे तो एक अलग डिफरेंस जो आपको फील यस होगा। एंड कई लोग इसके ग्राउंड क्लियरेंस को लेकर क्वेश्चन पूछ रहे थे क्योंकि वन फिफ्टी, अ, एम एम का ही ग्राउंड क्लियरेंस है। दोस्तों, अ, ग्राउंड क्लियरेंस भले ही कम हो, मगर ड्यूल चलाने में जो है जो रिव्यू आ रहा है उसमें टकराने, जो बम्पर में टकराने का जो प्रॉब्लम है ना वो नहीं आ रहा है। बट फिर भी आप नीचे जो है सम गार्ड, जिसको बैच प्लेट बोलते हैं, नीचे गार्ड जो बोलते हैं, वो जरूर लगाइए, ताकि आपका फिर भी अगर आप कहीं ऑफ रोड ऐसा कुछ कर रहे हैं, जैसे कि इंडियन रोड में आपको मालूम ही होता है, तो आपको प्रॉब्लम ना आए। एंड रेयर से जो टायर है वो अच्छा ब्रॉड लग रहा है, one forty, one forty broad tyre जो है वो बहुत ही सही लुक दे रहे हैं। इवन एग्जॉस्ट का जो शॉर्ट लुक है वो भी बहुत सही लग रहा है। रेयर टेल लाइट का लुक, इवन बाइक अगर पूरा अगर आप सामने देखेंगे ना तो आपको बहुत ही अच्छी लगेगी। एंड दोस्तों अगर इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर की अगर बात करी जाए तो ये सेम मीटियोर का ही इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर है। एंड, uh, इसमें आपको वही सारे फीचर जो है मिल रहे हैं। मैंने लास्ट वीडियो में भी ये चीज़ क्लियर किया था, जो Metro वर्जन्स हैं उसमें आपको मीटियोर के जो कं-, वो कंसोल है वही मिल रहा है। इसमें आपको गियर इंडिकेटर मिल जाएगा, इसमें आपको फ्यूल इंडिकेटर मिल जाएगा, टाइम मिल रहा है, इसमें trip A, trip B, trip indicator जो है वो मिल रहे हैं, बाकी वार्निंग इंडिकेटर मिल रहा है। बहुत ही सही लुक कर रहा है, डिसेंट लुक कर रहा है। स्विच असेंबली अगर बात की जाए तो क्लासिक और मीटियोर में जो अभी आ रही है वही आपको मिल जाती है रेट्रो टाइप की। एंड इसका डिज़ाइन भी बहुत ही सही है। इसमें हैजार्ड भी जो है इनबिल्ड जो है किया गया है। एंड Rebel black जो कलर है, एक्चुअल में आपने, अ, जो टीजर वीडियो देखा होगा, जो royal enfield का जो ऑनलाइन सोशल मीडिया में वीडियोस आ रहा था, उसमें बहुत ही कम देखने को मिला है कलर। एंड ब्लैक मेरा one of the favourite colour है। एंड ब्लैक एंड सिल्वर का जो कॉम्बिनेशन है ना वो सही में ही बहुत ही सही लग रहा है, ड्यूल टोन। पर इसका जो प्राइस की अगर बात करें तो दोस्तों वन, अ, सिक्सटी नाइन लैक्स के आसपास का एक्स शोरूम प्राइस है इसका, जो कि ऑन रोड कुछ आपको अगर बात करें तो 2 लाख के आसपास कुछ पड़ रहा है ये रेबल सीरीज़ का। अ, मुझे लगता है कि ड्यूल टोन कलर के हिसाब से सिर्फ कलर कलर का अगर आप देखेंगे तो आपको ज़्यादा ज़्यादा पे करना पड़ रहा है। इसीलिए मुझको जो डैपर सीरीज़ है, जो Metro सीरीज़ है, वो ज़्यादा पसंद है। एंड उसका फ्रंट टायर one hundred, अ, वन टेन ब्रॉड मिल रहा है, जो कि सही है, अलॉय व्हील के साथ में आ रहा है। अलॉय व्हील हालांकि Metro सीरीज़ में भी अलॉय व्हील मिल रहा है। Metro और रेबल सीरीज़ में उतना ज़्यादा डिफरेंस मेजरली नहीं है। आप अगर देखेंगे तो सिर्फ और सिर्फ आपको कलर डिफरेंस ही देखने को मिलेगा, बाकी कुछ भी डिफरेंस देखने को मिलेगा। एंड दोस्तों, अ, कई सारे ऑनलाइन सोशल मीडिया में ये भी दे-, बोला जा रहा था कि मोनोशॉक और अगर, अगर फ्रंट में यूएसडी फोक्स दिए जाते तो बहुत ही सही रहता। यस, बहुत सही रहता, मगर प्राइस जो फैक्टर अभी आपको मिल रहा है ना, वो प्राइस फैक्टर फिर बाद में नहीं मिलता।
एंड मार्केट में यस Royal Enfield ने कंपटीशन को एलिमिनेट करने के लिए ज़रूर ऐसा प्राइस निकाला होगा, बट इससे जो है बेनिफिट कस्टमर को बहुत ज़्यादा हो रहा है, ठीक है। एंड uh, जो इंडिकेटर्स हैं एलईडी इंडिकेटर्स, वो भी बहुत सारे लोगों को पसंद आ रहे हैं। एलईडी इंडिकेटर आप दूसरी बाइक में भी फिट कर सकते हैं, ऐसा भी लोग पूछ रहे हैं, तो यस आप फिट कर सकते हैं। वायरिंग और वो सब चीज़ है वो ऑलमोस्ट वैसी ही रहती है, ठीक है। बस आपको फिटिंग जो है थोड़ा देखना पड़ेगा, तो कुछ दिन रुक जाइए, वो फिटिंग भी इसका चेक करके जरूर आपको जो है दूसरी बाइक फिट हो सकता है नहीं हो सकता, उसकी डिटेल आप जरूर देंगे। एंड फुट पैक की अगर बात करें दोस्तों, कंफर्ट की बात करें, सिटिंग कंफर्ट की, कैसी सिटिंग कंफर्ट है इसकी, तो बहुत ही सही सिटिंग कंफर्ट है। आप आराम से जो है स्ट्रेट्स uh, जो है बैठ सकते हैं। थोड़ा सा हल्का सा आपको आगे तरफ फ्रंट में लीन करना पड़ेगा, और ज़्यादा आपको लीन करने की ज़रूरत नहीं है इसमें। आपका फुट पैक जो है ज़्यादा पीछे की तरफ भी नहीं है, मीडियम मतलब आपका सेंटर साइड में ही जो है आपको फुट पैक दिया हुआ है। एंड uh, कई सारे लोग ये बोल रहे थे कि रेट्रो सीरीज़ क्यों ना लें, Metro सीरीज़ क्यों लें, ऐसा क्वेश्चन भी आ रहा था। दोस्तों आप रेट्रो सीरीज़ अगर पसंद है तो आप ज़रूर ले सकते हैं, क्योंकि प्राइस अफोर्डेबल है, बहुत ज़्यादा सस्ती बाइक है, आप ज़रूर ले सकते हैं। बट अगर आपको थोड़ा बहुत पैसा देके आपको हंटर में अगर आपको अलॉय व्हील मिल रहा है, सेंटर स्टैंड मिल रहा है, थोड़ा आपको अच्छे कलर ऑप्शन मिल रहे हैं, और साथ ही साथ आपको स्विच असेंबली और जो इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर है वो भी थोड़ा एडवांस मिल रहा है, तो मैं कहूँगा कि ये ख़राब डील नहीं है। एंड साथ ही साथ आपको मैंने जैसे कहा कि अलॉय व्हील ट्यूबलेस टायर मिल रहा है, ब्रॉड टायर्स मिल रहा है, ये सारे फीचर्स आपको एड ऑन ही है। एंड इसमें जो मेन मुझे लगता है ना वो है डुअल चैनल एबीएस। अब डुअल चैनल एबीएस की वजह से दोस्तों आपकी सेफ्टी जो है बहुत सही रहती है, आपकी ब्रेकिंग कंट्रोलिंग भी बहुत ही अच्छी हो जाती है। एंड ब्रॉड टायर्स की वजह से आपकी जो है थोड़ा सा हैंडलिंग और स्टेबिलिटी भी थोड़ी रोड पे सही रहती है। एंड एस्थेटिक लुक वाइज भी बाइक बहुत ही अच्छी लगती है। तो मैं बोलूँगा कि अगर आप थोड़ा सा बजट का प्रॉब्लम नहीं है तो आप ज़रूर जो है Metro सीरीज़ को ले सकते हैं। मैं ऐसा नहीं बोल रहा आप रेबल सीरीज़ लीजिए, रेबल सीरीज़ अगर, अगर आपका बजट बहुत ही अच्छा है और कलर पसंद है तो ही लीजिए। हालांकि ये कलर मुझे, मुझे सच में पसंद है, बट इससे बेटर अगर बात करें तो मुझे जो डैपर सीरीज़ है, डैपर ऐश और डैपर ग्रे कलर, ये मुझे सबसे ज़्यादा पसंद आया। एंड उनमें जो है ये सारे फीचर मिल जाते हैं जो आपको सेम रेबल सीरीज़ में मिल जाते हैं। तो अगर थोड़ा सस्ता मिल रहा है और रेबल सीरीज़ में वही फीचर मिल रहे हैं तो दोस्तों मैं कहूँगा फिर ये डैपर सीरीज़ जो है ज़्यादा एक बेटर ऑप्शन है। ये मेरा पर्सनल पॉइंट ऑफ व्यू है। एंड आपका, आपको कौन सा कलर ऑप्शन पसंद आया एंड अगर आपको बाय करना होगा हंटर तो आप कौन सा कलर बाय करेंगे, जरूर मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा। एंड मैंने ऑलरेडी लास्ट वीडियो में प्राइस लिस्ट डिटेल ऑलरेडी शेयर कर दी थी, इस वीडियो में भी आपको आखिरी में प्राइस लिस्ट डिटेल मैं आपको शेयर कर दूंगा। यहाँ वीडियो को एंड करते हैं, ख्याल रखिए, ध्यान रखिए और देखते रहिए Bullet Guru, ऐसी बहुत सारे वीडियोस आपके लिए आती रहेंगी। बाय।